मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। अभी कुछ दिन पहले आप में से कुछ लोगों ने यहाँ मिशन में श्रीमद् भगवद गीता का पाठ किया। आज मुझे एक महिला मिली, उसने कहा गीता का पाठ करने में मुझे बहुत आनंद आया, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आया। आगे वह बोली, श्रीमद् भगवद गीता बहुत कठिन शास्त्र है, भगवान श्री krishna ने उसमें कठिन बातों का वर्णन किया है। कृपया आप मुझे चंद शब्दों में, सरल शब्दों में गीता का सार बताएं। इस पर मैंने कहा, यही प्रश्न एक बार कई साल पहले गुरुदेव साधु वासवानी जी से एक बालिका ने पूछा था। बचपन से ही उस बालिका के दिल में प्रभु के प्रति भक्ति जागी और वह भगवान श्री krishna की भक्ति करती थी। krishna जिनका नाम है, गोकुल जिनका धाम है, ऐसे श्री भगवान को बारंबार प्रणाम है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, बालिका ने गुरुदेव से कहा, मैं बहुत छोटी हूँ, फिर भी मैं गीता का पाठ करती हूँ, लेकिन उसमें कई ऐसी बातें हैं जो मुझे समझ में नहीं आती, फिर मुझे बहुत दुख होता है। आप कृपया मुझे सरल शब्दों में गीता का सार समझाएं, ताकि जब मैं पाठ करूं तो मैं गीता समझ सकूं और गीता की शिक्षा पर अमल करने की कोशिश करूं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं बार-बार आपसे विनती करता हूं कि ईश्वर हमारा जीवन देखते हैं। Not words but life, that is what God wants. जब तक हमारी कथनी और करनी एक जैसी नहीं है, हम चाहे कितने भी अच्छे अच्छे मीठे मीठे शब्द बोले, उनका कोई महत्व नहीं है। यदि हमारे शब्दों में जीवन शक्ति नहीं है तो वे शब्द ईश्वर को स्वीकार नहीं होते। बालिका की बात सुनकर गुरुदेव ने उससे कहा, ठीक है, आओ मैं तुम्हें गीता की शिक्षा थोड़े शब्दों में, सरल शब्दों में समझाता हूँ। उन्होंने कहा, गीता में बताया गया है कि यह संसार एक कर्म भूमि है। इस संसार में जो भी रहता है उसे कोई ना कोई कर्म करना ही पड़ता है। यदि कोई कहे कि मैं वन में जाकर तपस्या करता हूँ, I will have nothing to do with this world and its problems. चाहे कोई वन में अपनी झोपड़ी बनाकर रहे, प्रभु का पावन नाम जपे, फिर भी वह कम से कम भोजन तो खाएगा ना। भोजन खाना है कर्म करना। इस संसार में हम कर्म के बिना रह ही नहीं सकते। चलो मान लो और कोई कर्म हम ना भी करें, पर हम श्वास लेते हैं, श्वास छोड़ते हैं। श्वास लेना और छोड़ना भी कर्म करना है। इस तरह हमें कोई ना कोई कर्म करना ही पड़ता है। We cannot run away from karma, we cannot run away from action. कर्म जरूर करना है, पर हम जो भी कर्म करते हैं उसके पीछे अवश्य ही कोई मनित्व होता है। हम कर्म करते हैं धन कमाने के लिए, हम कर्म करते हैं यश और कीर्ति पाने के लिए, हम कर्म, कर्म करते हैं मौज मस्ती के लिए। नहीं, हमें धन कमाने या मान सम्मान पाने या मौज मस्ती के लिए कर्म नहीं करना है। हमें कर्म इस भावना से करना है, हे प्रभु मेरे छोटे छोटे कर्म आप स्वीकार कर लें, मैं जो भी करूं तेरे लिए करूं। मुक्ति पाने का ये सबसे सरल रास्ता है। यदि हम मुक्ति पाने, पाना चाहते हैं तो अपने सारे कर्म प्रभु के चरणों में अर्पण कर दें। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, एक बार गुरुदेव साधु वासवानी जी ने हमें एक छोटा सा उपदेश दिया। उन्होंने कहा, the best speech is silence, the best silence is worship, the best worship is yagna, the best yagna is offering, the best offering is arpanam, the best arpanam is Shri Krishna Arpanam, Shri Krishna Arpanam, Shri Krishna Arpanam. काश ये जीवन श्री कृष्ण के चरणों में अर्पण हो जाए। मुझे लगता है गुरुदेव के जीवन काल का ये सबसे छोटा उपदेश था। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, कर्म कौन करता है?
इस सारी सृष्टि में जो हो रहा है उसका कर्ता कौन है? जब हमारा हृदय शुद्ध होने लगता है, जब हमारे भीतर के कोश साफ होने लगते हैं, तब हमें भान होता है कि हम कर्ता नहीं हैं, हम कर्ता नहीं हैं। आहा, हम तो कुछ भी नहीं कर सकते, सारे कार्य तो एक दूसरी शक्ति कर रही है। The higher power, the unseen power, the invisible power, एक अदृष्ट शक्ति अपना कार्य कर रही है। जब हमें इस बात का भान होता है तब हमें लगता है हम अपनी सारी, हम अपने सारे कर्म उस अव्यक्त शक्ति को अर्पण करें, करते रहें और एक दिन उस शक्ति में समा जाएं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, विदेश में एक संगीतकार था। He was regarded as one of the greatest musicians of humanity. वह ऐसी धुन बजाता था कि लोग अपनी सुध बुध खो बैठते। वह अपने धुन से लोगों के दिल पर जादू कर देता था। एक बार उससे किसी ने पूछा, आपके संगीत में एक अजीब सी कशिश है, हम जब आपका संगीत सुनते हैं तो सब कुछ भूल जाते हैं, we forget everything. कृपया बताइए आपके इस मधुर संगीत का राज क्या है? इस पर उस विदेशी संगीतकार ने कहा, जब मैं अपनी धुन बजाना शुरू करता हूँ तो उसके पहले प्रभु का ध्यान करता हूँ और उनसे प्रार्थना करता हूँ, Lord may my name perish, may thy name be glorified for ever and for ever more. देखिए, ये प्रार्थना कितनी छोटी है पर कितनी सुंदर है। इस प्रार्थना में गीता का तत्व समाया हुआ है। इस प्रार्थना में कहा गया है, हे प्रभु मेरा नामो निशान न रहे, पर रह जाए केवल तेरा ही नाम, तेरा ही नाम, एक तेरा ही एहसान। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम कर्म करते हैं, हम सारा समय कुछ ना कुछ करते हैं। यदि हम अर्पणम की भावना से कर्म नहीं करते तो हमारे कर्म में विकार आ जाता है। विकार की जड़ है तृष्णा। एक एक इंसान के दिल में कोई ना कोई तृष्णा होती है। यह तृष्णा ही हमें krishna से दूर रखती है। ये तृष्णा हमारे और प्रभु के बीच एक पर्दा बनकर खड़ी हो जाती है। हम इस तृष्णा से दूर रहे। जब हम तृष्णा से दूर रहेंगे तो हमारा कर्म पवित्र होगा, निर्मल होगा और अर्पण होगा। हम जो भी कर्म करें इसी भावना से करें कि इस कर्म से हमें कुछ नहीं चाहिए। I want nothing out of it, absolutely nothing. हे प्रभु, मेरी एक ही भावना है कि काश मेरा कर्म आपके श्री चरणों में स्वीकार हो जाए। श्री krishna अर्पणम, श्री krishna अर्पणम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, कर्म अपने आप में जंजीर नहीं है, पर जिस भावना से हम कर्म करते हैं उससे हम अपने लिए जंजीरें बना रहे हैं। Work by itself is not a bondage. कर्म बंधन नहीं है, परंतु यदि कर्म के पीछे फल की इच्छा है तो वह फल इच्छा है डोरी, जो मुझे इस कर्म चक्कर से, इस चौरासी चक्कर से, इस दुख, इस कष्ट, इस तकलीफ के चक्कर से बांध रही है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैंने एक आदमी के बारे में पढ़ा। वह चुनाव में खड़ा था। चुनाव में उसने लाखों रुपए खर्च कर डाले। जब चुनाव का नतीजा निकला तो उससे पता चला कि वह केवल पांच वोटों से चुनाव हार गया है। यह समाचार सुनकर उसे इतना गहरा धक्का लगा है कि वह पागल हो गया। आहा, वह पागल क्यों हो गया? क्योंकि उसने सोचा मैं लाखों रुपए खर्च कर रहा हूं, मैं अवश्य ही चुनाव जीतूंगा। इसी फल की इच्छा से उसने कर्म किया, पर जब उसकी इच्छा पूरी नहीं हुई तो उसे धक्का लगा और वह पागल हो गया। कर्म करो पर फल की इच्छा मत रखो। अब आप पूछेंगे, हम कर्म करते रहें और फल की इच्छा भी न रख, न करें तो फिर हम कर्म कैसे करेंगे? यही प्रश्न मैंने एक दिन गुरुदेव साधु वासवानी जी से पूछा। तब उन्होंने कहा, तुम अपना स्वार्थ और अपनी खुदी छोड़ो, उसके बाद कर्म करो। तुम कर्म करो पर उस कर्म को श्री krishna को अर्पण कर दो। श्री krishna अर्पणम, श्री krishna अर्पणम। हे प्रभु, ये सारे काम मैं आपके लिए कर रहा हूँ। I do it for thy sake, O Lord.
मेरे भीतर फल पाने की कोई इच्छा नहीं है। आप मेरे इस काम को स्वीकार करें, इसका मुझे जो फल देना है वो आप मुझे दें, मैं उसे अपने आंखों पर रखूंगा। चाहे आप मुझे सफलता दें या असफलता दें, आप मुझे लाभ दें या हानि दें, चाहे मेरी निंदा हो या साख हो, मैं उन्हें स्वीकार करूंगा। As a gift from thy hands, O Lord. मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, यदि आप इस शिक्षा को समझ गए तो समझ लो आप श्रीमद् भगवद गीता समझ गए। इसके बाद आपको कुछ और समझने की जरूरत ही नहीं है। श्रीमद् भगवद गीता में कितनी सारी बातों का वर्णन किया गया है। एक प्रसिद्ध व्यक्ति ने कहा है, गीता में इतनी सारी बातें बताई गई हैं कि यदि एक एक बात का वर्णन किया जाए तो पूरी लाइब्रेरी बन सकती है। गीता में सात सौ श्लोक हैं, वास्तव में हैं तो सात सौ एक श्लोक, पर एक श्लोक गिनती में नहीं आता, इसलिए सात सौ श्लोक ही माने जाते हैं। इन सात सौ श्लोकों का सार इन चंद शब्दों में समाया हुआ है। ये चंद शब्द हम अपने दिल पर अंकित कर रखें। जो भी करेंगे उसे श्री कृष्ण के चरणों में अर्पण करेंगे। हमें अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, हमें जो चाहिए वो श्री कृष्ण अपने आप भेज देंगे। हमें सब कुछ श्री कृष्ण को अर्पण करना है। मान लो आज मैं यहाँ आया हूँ, यहाँ कुर्सी पर बैठकर कुछ शब्द कहने जा रहा हूँ। इन शब्दों के कहने के पीछे भी पीछे ये भावना होनी चाहिए, कृष्ण अर्पणम, कृष्ण अर्पणम, कृष्ण अर्पणम। जब हमारे मन में यह भावना उठती है तब हम कह सकते हैं कि हम गीता की शिक्षा को कुछ समझ पाए हैं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, एक बार गुरुदेव साधु वासवानी जी ने हमें एक भक्त का सुंदर उदाहरण दिया। वह बिहार का रहने वाला था। वह कृष्ण भक्त होने के साथ साथ एक कवि भी था। उसके मुख से कविता अपने आप झरती थी। ये बात कई सदियां पुरानी है, लेकिन बिहार में आज भी लोग मंदिरों में इस भक्त के गीत गाते हैं। इस भक्त का नाम था चंदीदास। चंदीदास और विद्यापति उस जमाने के प्रसिद्ध कृष्ण भक्त थे। उन दोनों की कविताएं लोगों के दिलों को आज भी छूती हैं।
उनके गीत सुनकर लोग आनंद विभोर हो जाते हैं। मेरे प्यारे भाई और बहनों, कर्मों की गत न्यारी है। चंदीदास को एक धोबिन से प्यार हो गया। धोबिन का नाम था रानी बाई। लोगों को इस बात का पता चला। उन दिनों जात पात का बहुत भेद होता था। जब लोगों को पता चला कि चंदीदास एक ब्राह्मण होकर, krishna भक्त होकर धोबिन के प्रेम जाल में फंस गया है, तो वे कहने लगे, इसने तो ब्राह्मण कुल का नाम मिट्टे, मिट्टी में मिला दिया। ऐसे व्यक्ति को हम अपनी जाति में नहीं रहने देंगे, हम इसे अपने समाज से बाहर निकाल देंगे। ब्राह्मण समाज के मुखिया ने ऐलान किया कि आज से चंदीदास से हमारा कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ये शूद्र बन गया है।